हमारे वीर बहादुर आप लोगों को SBN क्लासेस में आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करती है। तो आज हम लोग जानेंगे इलेक्ट्रिसिटी के बैकग्राउंड हिस्ट्रिकल पॉइंट को कि electric जनरेट कैसे हुआ, electric का इतिहास जानेंगे। तो चलते हैं, आप लोगों को हिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात करते हैं। यह कहानी बहुत साल पहले की है, बहुत साल पहले की, जिस समय हमारे थेल साहब 600 ईसा पूर्व पहले जो उन्होंने देखा था कि किसी वस्तु पर, वस्तु को अंबर या बिल्ली के खालों पर रगड़ने पर उसमें एक विशिष्ट प्रकार की गुण मौजूद हो आ जाती है, जिनके कारण वह किसी वस्तु को खींच सकती है या ढकेल सकती है। ये उन्होंने जादू टोना मंत्र समझ करके इसको छोड़ दिया था। इन्होंने 2000 साल तक इसके बारे में कोई रिसर्च करने नहीं आया। तब सोलहवीं शताब्दी तक जा कर के हमारे गिलबर्ट साहब आए। उन्होंने जो कि यह एले एलिजाबेथ की एक गृह डॉक्टर भी रह चुके, उन्होंने बताया था कि किसी अंबर को किसी बिल्ली के खालों पर रगड़ने पर या किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित कर सकती है, जैसे कॉटन, ग्लास रॉड इत्यादि, बैलून, ये सब में एक विशिष्ट प्रकार के गुण उत्पन्न हो जाती है। बहुत सारे पदार्थों को रगड़ने पर वह अपनी छोटी-छोटी कणों को आकर्षित कर सकती थी। लेकिन उस समय इस किसको पता था कि ये स्टेटिक electric है। तब यह बहुत साल पहले तक में ऐसी सारी घटनाओं को इन्होंने देखा। अब हम लोग जानते हैं कि अंबर को एक ग्रीक भाषा में इलेक्ट्रॉन भी कहते हैं। यह गिलबर्ट ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में बताया था इस सारी घटनाओं के बारे में। जब उसको कुछ इस तरह की घटनाओं को देख पाया और नहीं समझ पाया तो उन्होंने कह दिया था ये electric फोर्सेस है, जिनके कारण से किसी वस्तु को क्या करती है, अट्रैक्ट करती है, आकर्षित, और उसी समय से इलेक्ट्रिसिटी का एक इतिहास जारी होता है। तब जा कर के एक electric, इसको इलेक्ट्रोस्कोप का खोज हुआ। इससे यह क्या हो पाता था, किसी वस्तु को यह जान सकता था कि वह कोई वस्तु में चार्ज है या नहीं है। ऐसी चीज़ों का उन्होंने इलेक्ट्रोस्कोप के माध्यमों से देख सकता था। यह फर्स्ट इन्वेंशन था जिनके कारण वह किसी वस्तु में जान सकता था कि इसमें इलेक्ट्रॉन है या नहीं। बहुत सारे साइंटिस्टों ने इसके बारे में रिसर्च किया, तब जा कर के कुछ ऐसी घटना हुई। यह बात आपको अठारहवीं शताब्दी के बाद बताते हैं, जिसमें उस समय क्या हुआ, एक हमारे बेंजामिन फ्रैंकलिन अमेरिकन साइंटिस्ट आए। उन्होंने बहुत सारी पैसाओं को इस सब रिसर्च करने में उन्होंने पूरा पैसाओं को खर्च किया, बहुत सारे अपनी जायदाद को बेच दिए। और इन्होंने क्या किया, एक तेईस जून सत्रह सौ बावन ईस्वी की बात है, जिस समय एक ऐसी मौसम में पतंग उड़ाना शुरू किया जिसमें पूरा बिजली आकाश में तड़क रहे थे। उन्होंने पतंग को उड़ाना शुरू किया। पतंग की ऊपरी सिरों पर एक धातु की चाबी बांधी और दूसरी सिरों पर भी धातु की चाबी बाँध दी, जिसके कारण बीच में एक रेसाएँ जो थी वो एक चालक, वो भींगी हुई थी, वह चालक का काम कर रहा था। और उन्होंने इसमें क्या किया, उन्होंने बहुत अपने रिस्क ले करके उन्होंने देखा, उन्होंने देखा कि अपनी चाबियों के माध्यम से उन्होंने करंट को आते हुए देखा। तो इन्वेंशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी उसी को के नाम से जाना जाता है। तो electric के बारे में तो कुछ रिसर्च हो चुका था, लेकिन इनके बारे में उपयोग के बारे में नहीं पता चला। ये नाइनटीन सेवनटीन नाइन्टी वन की बात है, जिनमें एक साइंटिस्ट गैल्वेनो आए थे। उन्होंने क्या किया था, कहा था मेढक को जब विभिन्न तत्व वाले को पदार्थों के उनके मांसपेशियों में डाल करके डालने के बाद उनमें धारा electric उत्पन्न होती है। ऐसे सारे उन्होंने कुछ प्रयोग किया। उसमें उन्होंने क्या किया, एलिमेंट एलिमेंट इलेक्ट्रिसिटी के नाम से। लेकिन हमारे अलेसांद्रा वोल्टा साहब को इसका संतोष नहीं हुआ। उन्होंने बताया विभिन्न प्रकार के तत्वों के साथ ऐसा घटना घटता है, जिसको कि उन्होंने क्या किया, मेटल इलेक्ट्रिसिटी के नाम से जाना। तो उस तरह से संतोष नहीं होने के बाद हमारे अलेसांद्रा वोल्टा साहब ने इनके बारे में ज़्यादातर रिसर्च करते रहा, रिसर्च करते रहा। रिसर्च करने के बाद उन्होंने एक बैटरी का रिसर्च कर निकाला और उन्होंने देखा और उन्होंने करके बैटरी को उन्होंने क्या मतलब एक साबित करके दिखाया कि electric क्या चीज़ है। तभी जा कर के उन्होंने एक विभिन्न टर्मिनल वाले में जब उन्होंने धातुओं को जिंक प्लेटों के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उन्होंने डुबा करके electric को जनरेट कर पाया था। तो इसी तरह तो electric का रिसर्च होने के बावजूद तब एक ऐसा बात आया जिस समय कि हमारे एक साइंटिस्ट आए जिसका नाम ऑस्टेड साहब रहे। इस ऑस्टेड साहब ने क्या किया, ऑस्टेड साहब ने बताया कि किसी धारावाही चालक के पास, किसी धारावाही चालक के पास एक मैग्नेटिक फील्ड का निर्माण होता है, ये चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। ये बात कब की है, 1821 की। तब आकर के माइकल फैराडे आए, उन्होंने फिर इस चीज़ों को फिर से दोहराया और फिर से अभ्यास करना शुरू किया। तब उन्होंने देखा कि हाँ, किसी चालक पदार्थ के पास एक चुंबक पदार्थ को ले जाने के बाद उस तारों पर क्या हो रही थी, दाब पड़ रहा था। यही दाब के कारण उन्होंने एक अन्वय, एक, एक मोटर का खोज कर दिया। और यह मोटर खोज करने के बाद ये कहाँ रुकने वाले थे, इन्होंने डीसी मोटर के खोज करने के बाद इन्होंने पुनः लगातार अपनी माइकल फैराडे साहब ने एक मोटर को रिसर्च करके पुनः तैयार किया। यह बात 1879 की है, जिस समय हमारे एक साइंटिस्ट आए जिसका नाम था आइंस्टाइन साहब, जिन्होंने बल्ब का खोज किया। बल्ब के खोज करने के बाद इसको और ज़्यादा रुचि हो गया, जिन्होंने एक फैक्ट्री का निर्माण किया, निर्माण कराए, जिसमें उन्होंने डीसी मोटर के बारे में बहुत ज़्यादा रिसर्च करवाए। रिसर्च इतनी सारी करवाए जहाँ की बहुत ज़्यादा करके डीसी मोटर, डीसी उपकरणें और इसका मतलब डीसी का ही ज़्यादातर उसमें योग योगदान समझे। लेकिन डीसी का हुआ क्या, करंट दूर दूर तक नहीं जाने लगा। डीसी दो से अढ़ाई किलोमीटर जाते जाते, तीन किलोमीटर जाते जाते जो है ना, डीसी का पावर थोड़ा लो लॉस होने लगा था। उसी फैक्ट्री में खटने वाले एक हमारे थे फराडे साहब। इस फराडे साहब ने उसको हमारे एडिसन साहब को एक एसी करंट के बारे में समझाना चाहा। उन्होंने एसी करंट के, हमारे एडिसन साहब को एसी करंट के बारे में जैसे बताया तो एडिसन साहब ने हमको फराडे साहब को बोला कि तुम जो भी करना चाहोगे सिर्फ डीसी करंट पर रिसर्च करोगे, डीसी के बारे में सिर्फ तुम सोचोगे, जो भी हो मेरा डीसी को देखना। तो इसको, इस बातों को लेकर के हमारे साहब को इस तरह का ऐसा नहीं हुआ। तब ये जा कर के इन्होंने क्या क्या फराडे साहब ने अपनी फैक्ट्री को छोड़ करके, इसके फैक्ट्री को छोड़कर एक मोटर का रिसर्च करने के बाद एक तैयार किया motor, DC AC motor, AC एक electric उत्पन्न करने वाले युक्तियों का निर्माण किया। यह एसी करंट एक ऐसी थी जो दूर दूर धाराओं को और ले जाया जा सकते थे। इसमें बहुत ज़्यादा पावर हुआ, डीसी से बहुत ज़्यादा खतरनाक हुआ, जिसके कारण आज चकाचौंध की दुनिया में, एकदम चमाचम की दुनिया में जो कि चकाचौंध कर दिया है। आज पूरी शहर electric से चकाचौंध है। तब फिर क्या ऐसी चकाचौंध की दुनिया जो कि हमें ऐसा महसूस होता है कि यदि electric एक मिनट भी ना रहे तो हमको एक मुश्किल सा अनुभव होने लगती है। तब जा कर के electric का निर्माण हो पाया और आज इस चमचमाते हुए दिन को, उजाले को, रात को भी दिन और दिन को ऐसा अनुभव फील कराती है, जो कि आपको अच्छी तरह से हमको लगता है कि हिस्ट्रिकल पॉइंट समझ में आया होगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।